हेलो दोस्तों, Meer home kitchen में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ क्रिस्पी करारे pyaz ke pakode जो आपको बहुत पसंद आएंगे। pakode तो आपने बहुत बार बनाए होंगे, एक बार आप इस तरीके से बनाकर देखिए, क्रिस्पी तो होंगे ही, साथ में टेस्टी भी बहुत होंगे। तो ये वीडियो अगर ज़रा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज की ये रेसिपी। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ प्याज ली है। प्याज हमें मीडियम साइज़ की लेनी है, ना बहुत छोटी और ना बहुत बड़ी लेनी है।
अब पिंका बुब्बू चाहिए।
तो चलिए सबसे पहले हम इन्हें छील लेते हैं और छीलने के बाद हम इनकी कटिंग कर लेते हैं। मैं यहाँ प्याज की जो कटिंग कर रही हूँ वो गोल कर रही हूँ, आप इसे लंबाई में भी कट कर सकते हैं। प्याज को कटिंग करते समय आपको ध्यान रखना है, प्याज को बहुत ज़्यादा मोटा नहीं कट करना, प्याज को थोड़ा पतला ही कट करना है। पतला जब हम कट करेंगे तो प्याज की पकोड़े हमारे बहुत ज़्यादा करारे बनेंगे। तो चलिए प्याज हमारी कट चुकी है। अब जो हमने इनके लच्छे हैं इन्हें अलग करना है। तो सारे लच्छों को हम अलग कर लेते हैं। लच्छे अलग हो चुके हैं, इन्हें एक बाउल में निकाल लेते हैं और इसके लिए चटनी तैयार कर लेते हैं। चटनी तैयार करने के लिए मैंने यहाँ 4 से 5 लाल मिर्ची ली है, थोड़ा सा जीरा और 3 लहसुन की कलियाँ ली हैं। इसकी चटनी बनाकर तैयार करेंगे। और वापस से हम वही लच्छे का बाउल ले लेते हैं और इसमें डाल देते हैं बेसन। तो यहाँ मैंने आधा कप बेसन डाला है, इसे हम मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। और मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे 3 से 4 हरी मिर्ची बारीक कट करके, थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे। और अब हम इसमें डाल देते हैं वही चटनी जो हमने लहसुन और ज़ीरा मिर्ची की चटनी बनाई थी। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं इस चटनी से ये पकोड़े। तो अब हम इसमें डालेंगे बहुत थोड़ा सा जीरा पाउडर और बहुत थोड़ा सा ही हम इसमें गरम मसाला डालेंगे। थोड़ा सा हम इसमें येलो फूड कलर ऐड करेंगे। और चलिए अब हम इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, पानी नहीं डालेंगे, बस ऐसे ही इन्हें अच्छे से मिक्स करना है। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा ही मिक्स किया है, नमक याद आ गया, मैं इसमें नमक डालना भूल गई थी। तो चलिए नमक डाल लेते हैं आधा चम्मच। और नमक डालने के बाद अगर आपको थोड़ा ऐसा लगे कि पानी डालने की ज़रूरत है तो आप इसमें बहुत थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं। तो यहाँ मैंने जो लच्छों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इनके पकोड़े बनाना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ आपको इस तरीके से खोलकर लच्छों को तब डालना है, मुट्ठी बंद करके भींच कर नहीं डालना। इससे हमारे जो पकोड़े हैं, अगर इस तरीके से लच्छों को खोलकर डालेंगे आप तो ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। इधर मैंने गैस पर तेल चढ़ा दिया है, तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें एक एक करके पकोड़े डालेंगे और पकोड़ों को हमें 5 मिनट तक बिल्कुल भी नहीं छेड़ना। 5 मिनट के बाद जब आपको ऐसा लगे कि ये थोड़े से सिक चुके हैं तो अब हम इन्हें अच्छे से पलट देंगे। तो चलिए एक एक करके हम इन्हें पलट लेते हैं। अगर आप एक बार इस तरीके से पकोड़े बनाएंगे तो सभी को बेहद पसंद आएंगे और हर बार आप इसी तरीके से पकोड़ा बनाना पसंद भी करेंगे।
तो चलिए आप देख सकते हैं पकोड़े हमारे सिककर तैयार हो चुके हैं। बहुत ही ज़्यादा शानदार कलर भी आया है और बहुत अच्छे से क्रिस्पी भी हो चुके हैं। आप देख भी सकते हैं अंदर से सॉफ्ट हैं, बाहर से बहुत क्रिस्पी हैं। इन्हें हम निकाल लेते हैं और बाकी के जो पकोड़े बचे हैं उन्हें भी हमें इसी तरीके से फ्राई करना है। तो एक एक करके हम सारे पकोड़े डालेंगे और थोड़ी देर तक हम कलछी नहीं लगाएंगे। उसके बाद हम इन्हें टर्न कर देते हैं और पकोड़े हमारे सिककर हो चुके हैं तैयार। इन्हें भी हम निकाल लेते हैं। तो आप देख सकते हैं पकोड़ों का कलर और आप इन्हें देख सकते हैं क्रिस्पी भी बहुत ज़्यादा बने हैं। इन्हें हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। तो चलिए अब हम इन पकौड़ों को सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ आप चटनी के साथ या फिर टमाटो केचप के साथ या फिर आप इन्हें इस तरीके से भी इंजॉय कर सकते हैं। लाल मिर्ची की चटनी आप थोड़ा सा ज़्यादा डाल दीजिएगा, थोड़े से चटपटे बनेंगे। तो ऐसे भी आप चाय के साथ इन्हें सर्व कर सकते हैं। तो कैसी लगी आपको आज की ये रेसिपी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए ढेर सारा एंजॉय कीजिए और मुझे इजाज़त दीजिए। Bye and take care.